देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, ये सेव बन के रेडी हो गया है। देखने में कितना चटपटा लग रहा है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा चटपटा है। ज़रूर आपके मुंह में पानी आ रहा होगा। और ये देखिए, मैं हाथों से इसे मैश करके दिखाती हूँ, बड़ा ही खास्ता सेव बन के रेडी हुआ था। कम तेल में भी आप इसे बना सकते हैं, ये नहीं कि आपको कढ़ाई में भर के तेल चाहिए। और ये देख रहे हैं इसकी रेसिपी, तो मैंने इसे कैसे बनाया, चलिए शुरू करते हैं। 10 से 12 लौंग हमने लिया है और इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच अजवाइन। इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से कूट लेंगे बारीक। आप चाहे तो मिक्सिंग जार में डाल के इसे पीस लीजिए, मतलब दरदरा। और इसे हमने डाल दिया एक छोटे से कटोरी में। अब ये 8 से 10 लहसुन की कलियां हैं, इन्हें भी कूट के हमें एक पेस्ट जैसा बनाना है। तो आप इसे, अ, मिक्सिंग जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन, अ, उसमें च-, थोड़ा सा है तो नहीं पीस पाता, इसीलिए हमने डाला। अब ये कटोरी लेंगे, कटोरी में एक कटोरी तेल लेंगे हम और इसमें हमने डाला एक कटोरी पानी और मिक्सिंग जार में अच्छे से उसे ब्लेंड कर देंगे। तो ब्लेंड करने के बाद फ्रेंड्स ये ऐसा दिखने लगेगा, बिल्कुल वाइट। देख रहे हैं ना, ये लग ही नहीं रहा है कि तेल और पानी है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स हम इसे बर्तन में शिफ्ट करेंगे और इसी बर्तन में हम आगे का प्रोसेस स्टार्ट। तो ये जो कुटा हुआ मसाला था ना, वो हमने डाल दिया। आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डाली, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाली, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दी। स्वाद के अनुसार आपको नमक डाल देना है इसमें। इसके बाद फ्रेंड्स कुटी हुई लहसुन जो थी उसे भी डाल देना है आपको। अब इन सभी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे कि हम जब केक बनाते हैं ना तो लिक्विड ड्राई होता है ना, तो इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सभी चीज़ें ना आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब फ्रेंड्स इसमें हम डालेंगे 3 कटोरी बेसन। उसी कटोरी से हमने तेल लिया, अब 3 कटोरी, लेकिन अभी हम यहाँ 2.5 कटोरी ही डालेंगे, आधा कटोरी मैंने बचा दिया, ठीक है। अब इन्हें छान लेंगे। छानना बहुत ही ज़रूरी है, तो आप इसे अच्छे से छान लीजिएगा। यकीन मानिए दोस्तों, मैंने सोडे का भी इस्तेमाल नहीं किया है इसके अंदर। अब इसे हमें एक डो जैसा रेडी करना है। शुरुआत में आपको लगेगा कि चिपचिपा लग रहा है, ठीक है, तो आपको तो मैंने थोड़ा सा जो बचा के रखा है ना बेसन, अब उसे हम इसमें डाल देंगे। यदि आप एक बार भी डाल देते हैं तो भी, क्योंकि रेशियो बिल्कुल सही है, तो ये आधी कटोरी वाली भी जो बेसन थी ना फ्रेंड्स, हमने इसमें छान के ही इसमें डाल दिया है। अब इसका हम डो रेडी करेंगे। और फ्रेंड्स थोड़ा सा चिपचिपा लगेगा तो आप बीच में क्या कर सकते हैं ना कि अपने हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लीजिए, जिससे बड़ी आसानी तरीके से एक साथ बंध जाता है। तो इस तरह से मैंने इसका डो लगा लिया, ना बहुत सख्त ना ही बहुत मुलायम। तो इस तरह से ये डो जो है बन के रेडी हो गया है। और बीच-बीच में मैं ना तेल लगा रही थी हाथों में, तो आसानी से जो बेसन था ना हाथों से छूट जा रहा था, तो करके मैंने इसका डो रेडी कर लिया। बहुत मसलने की आवश्यकता बिल्कुल आपको नहीं है, बस एक साथ जैसे ही ये डो आने लगेगा, यानी कि ये डो रेडी हो गया है। फ्रेंड्स ये रेसिपी बहुत ही एक्यूरेट रेसिपी है। अब इसे हमें क्या करना है ना कि एक साथ ही हो चुका है, थोड़ा सा हाथ में मेरा लगा हुआ है, तो मैं, अ, थोड़ा सा ऑयल लगाई और फिर उसे एक साथ मिला दी, तो वो सब कुछ इकट्ठा हो गया है।
आपको मैंने पहले ही बोला कि आपको मसलने की उतनी आवश्यकता नहीं है इसे। अब हमें क्या करना है कि इससे थोड़ा सा हिस्सा निकालना है और इसे लंबा जो इस तरह से बना लेना है। अब हम लेंगे इसका सांचा, सेव बनाने का सांचा आता है दोस्तों, तो ये मोटा वाला सांचा हमने इसमें डाल दिया। अब साइड में हम थोड़ा सा इसमें ऑयल लगा लेंगे ताकि चिपके नहीं और आसानी से जो है ना निकल आए बाहर। और ये उसका ऊपर का सांचा है तो उसमें भी हमने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया। अब इसे हम लंबा करके इसमें डाल देंगे, थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे ताकि तुरंत तुरंत हमें खोलना ना पड़े इसे। और इस तरह से देखिए फ्रेंड्स हम इसे सेट करेंगे, थोड़ा भारी है ना तो गिर जाता है। <laughs> तो इस तरह से देखिए कैसे मैं राउंड करते हुए इसे सेट कर रही हूँ, वो जाके सेट हो जाता है उसमें। देखिए ये सेट हो गया, ठीक है। अब ऊपर वाला पोर्शन पकड़ के ना हम कढ़ाई में हमने तेल गर्म किया है, बहुत ज़्यादा तेल को गर्म नहीं करना है आपको। इसे हमें ऊपर से राउंड करते जाना है और नीचे ऑयल में धीरे धीरे घुमा घुमा के इसे। अब यहाँ पे प्रॉब्लम आया कि अब इसे कैसे छोड़े, बस कैंची से कट कर दीजिए। तो यहाँ कट कर दिया आपने। अब इसे बस आपको क्या करना है कि कुछ देर के बाद, पाँच मिनट के बाद पलटी कर देना है। जैसे अब देखिए फ्रेंड्स मैंने कम तेल डाला, क्यों कम तेल डाला, क्योंकि ज़्यादा तेल यदि मैं डालूंगी तो तेल सभी जल के ना उसमें कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, बैड कोलेस्ट्रॉल हो जाता है, क्योंकि तेल गाढ़ा हो जाता है जल के, इसलिए हमें जला हुआ तेल यूज़ नहीं करना चाहिए, तो वो तेल वेस्ट होता है। तो इसमें मैंने कम तेल डाला, तो इससे क्या है कि सेव भी छन गया, क्योंकि सेव तो क्या लच्छेदार थोड़ी जो दिखता है वो तो टूट ही जाता है ना ऑलमोस्ट। तो ये क्या है ना कि कम तेल में मैंने छान लिया, और इसलिए मैं आपको इस चीज़ को बात बता रही थी क्योंकि उतना देर आपको उसे कढ़ाई में रखना है और तब जाके उसे आपको पलटना है, साइड चेंज करना है, क्योंकि वो बेसन है ना तो थोड़ा टाइम लेता है पकने में, तो इसे आपको ध्यान रखना होगा। और जैसे ही इसका कलर हल्का सा चेंज हो, गोल्डन ब्राउन बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि आप गोल्डन ब्राउन करेंगे ना तो उसके स्वाद में फ़र्क आने लगता है। तो सेव का जो कलर होता है ना, आपको तो इमेज होगा ही कि कैसा कलर होता है, बस आपको वैसे ही करना है। और क्रिस्पी भी ये हो गया, बस इसे हम निकाल लेंगे किचन ऑयल पे। और ऐसे ही पूरे बैचेस को हमें रेडी कर लेना है। फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है, क्योंकि फ्राई करने वाली चीज़ों को ना ऐसे ही रखने चाहिए। हाई रखोगे आप जल जाएगा, स्वाद बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो ये बन के रेडी हो गया है ना, कितना लाजवाब लग रहा है ना फ्रेंड। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का बटन जरूर दबाइएगा। तो बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।